देवी कुंड सागर विकानेर यह विकानेर रेल्वे स्टेशन से 9 किलोमेटर की दूरी परस्तित है देवी कुंड सागर विकानेर राजपरिवार का समाधी स्थल है जहां पर राजपरिवार के सदस्यों का अंतिम संसकार किया जाता है इन समाधियों पर छत्रियां बनी है जो कल्यान सागर तालाप के तट पर तीन परकोटों से घिरी है छत्रियों के अलावा राजकुमार वे राजकुमारियों के स्मार्क भी बने हैं सबसे प्राचीन चत्री बिकानेर के पांचवें सासक राव कल्यान मल जी की है जो 1571 इस्वी में बनाई गई है पुरूष चत्रियों में खड़ा प्रस्तर स्मार्क लगाया गया है और महिला चत्रियों में पच्चिन्नों को एक सिला पर उतकीन किया गया है तथा अल्प वेस्टों के स्मार्क को चत्री विहीन में रखा गया है जिने नाडा कहा जाता है सोल्वी स्तापदी से पहले की छत्रियां लाल पत्थर से ही बनाई गई थी तथा उसके पस्चाद की छत्रियां संगमर्मर से बनाई जाने लगी महराजा करंड सिंग वे महराजा अनूप सिंग जी की छत्रियां यहां की छत्रियों में कला की द्रिष्टी से सबसे स्टेस्ट हैं जो क्रमसे 1675 इस्वी वे 1698 इस्वी में बनाई गई थी सत्रियां राजपूत स्थापत्य कला में महत्पून स्तान रखती हैं राजा राई सिंग वे राजा सूर सिंग जी की सत्रियां लाल पत्थर से बनी हैं जो राजपूती स्थापत्य का अदबुद उधारण है कि अ सबस्क्राइब ए है